नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Samachar का खास कार्यक्रम दोपहर वॉर और आपके साथ मैं हूँ दीपा बाफिला। कल Budget पेश होना है और पेश होने वाले Budget से हर इंसान को काफी उम्मीदें हैं, बेहद उम्मीदें हैं। देश में पहली बार कोई महिला वित्त मंत्री Budget पेश करने जा रही हैं। पहले इंदिरा गांधी ने भी 1970 में Budget पेश किया था, लेकिन वो कार्यवाहक वित्त मंत्री थे। नई वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman 5 जुलाई को Modi सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला Budget पेश करेंगे। एक महिला वित्त मंत्री के जरिए पेश होने वाले Budget को लेकर महिलाओं में खासा उत्साह और उम्मीदें हैं। सभी की निगाहें इस बात पर टिकी है कि कल क्या घटेगा, क्या बढ़ेगा, सरकार किस ओर सबसे ज्यादा ध्यान देगी। ऐसे कई सवाल लोगों के जहन में हैं जो कल तक के लिए उफान पर हैं कि आखिर Nirmala Sitharaman क्या कुछ अपने पिटारे से निकालेंगी। आज इसी पर हम चर्चा करेंगे। और आधी आबादी को उम्मीदें क्या है Nirmala Sitharaman से? पहली मर्तबा कोई महिला वित्त मंत्री बनी है पूर्णकालिक के लिए और ऐसे में उम्मीदें लिहाजा बढ़ जाती है महिलाओं की। देश भर से अलग अलग राय मशवरा वित्त मंत्री के लिए लगातार सुझाव भी वित्त मंत्री ने मांगे थे। इसी पर चर्चा करते हैं। कुछ मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे मैं आपका परिचय करवा दूं। अनीता अग्रवाल है BJP की प्रवक्ता, मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। नाहिद अकील है सामाजिक कार्यकर्ता है, मैम आपका भी बहुत बहुत स्वागत। थोड़ी देर में फरहान मालिकी भी हमारे साथ जुड़ेंगे जो एक गृहिणी है और उनसे भी उनकी राय लेनी बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले अनीता अग्रवाल, क्या होना चाहिए कल पेश होने वाले Budget में? एक महिला होने के नाते सबसे पहले, BJP की प्रवक्ता नहीं, एक महिला होने के नाते सबसे पहले आपको क्या उम्मीदें हैं और क्या आस लगा के बैठी हैं आप?
देखिए, सीतारमन जी बहुत सुलझी हुई महिला हैं, वो हर तरह से अच्छे से जानती हैं कि कैसे होना चाहिए। और महिलाओं के लिए पिछली बार भी बहुत अच्छा Budget था, उसमें सौंदर्यीकरण के लिए भी था और महिलाओं की सब्सिडी के लिए भी था, लोन वगैरह भी था, महिलाओं के business के लिए भी था, कई चीज़ें उन्होंने महिलाओं के लिए पिछली बार भी बहुत अच्छा Budget पेश किया था, जबकि Nirmala Sitharaman जी नहीं थी, हमारे पीयूष गोयल जी ने किया था और, और उसमें हमारे तो अब अब भी मुझे पूरी उम्मीद है कि Nirmala Sitharaman जी बहुत अच्छे से Budget लाएंगी और महिलाओं को काफ़ी सुविधाएं भी मिलेंगी।
हम्म।
मैं पहली बात तो वो एक जनरल Budget जो आता है उसके में भी हर व्यक्ति को सुविधा मिलेगी।
हम्म।
जैसे पिछली बार भी देखिए समान वर्ग को बहुत सुविधाएं दी गई, समान वर्ग को पाँच लाख वाले टैक्स को माफ़ किया गया, बहुत एक अच्छी सी मतलब सबको एक राहत मिली थी। तो मुझे लगता है कि वैसा ही कोई आएगा कि सबको राहत मिलेगी, जिसमें महिला भी हो पुरुष भी हो, और सबको राहत वाला Budget आएगा। उन्होंने अभी बोला भी है कि जीडीपी सात परसेंट से ऊपर नहीं जाएगी, तो देश के लिए भी अच्छा रहेगा।
हम्म।
ये बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने जीडीपी का आज उन्होंने बताया भी है कि सात परसेंट से ऊपर नहीं जाएगी, तो इसका मतलब कि Budget बहुत अच्छा आएगा।
उम्मीदें खास तौर पर किस किस सेक्टर में आपको, क्योंकि पहली बार महिला वित्त मंत्री है और इसीलिए भी उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि खुद भी वित्त मंत्री ने सुझाव मांगे थे, Twitter पर भी उन्होंने कहा था कि देश भर की जितनी भी महिलाएं हैं, जो भी उनके अंदर सवाल हैं या फिर जो वो चाहती हैं वो उनसे साझा कर सकती हैं। आ, आपको क्या उम्मीदें हैं स्पेसिफिकली वित्त मंत्री से?
देखिए, उम्मीदें तो पूरे देश की जनता को हैं, खाली महिलाओं को नहीं है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है, मुझे लगता है कि वो पूरा इस चीज़ का ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि हमारी सरकार सबका साथ सबका विकास सब पे विश्वास को लेकर चली रही है, तो पूरी हर जगह हर चीज़ का ध्यान रखा जाएगा।
हम्म।
जहाँ तक मुझे लगता है महिलाओं के business के लिए, महिलाओं के और आवश्यक वस्तुओं के लिए, उनके गृहिणियों के लिए काफ़ी सुविधाएं मिलेंगी और पूरे देश के सभी नागरिकों के लिए एक अच्छा Budget पास होगा, पूरी उम्मीद है।
हम्म।
जिस हिसाब से उन्होंने अपनी जीडीपी बताई है उस हिसाब से लग रहा है कि बहुत अच्छा Budget आएगा।
ठीक, BJP के प्रवक्ता की तरफ से और BJP के प्रवक्ता के हिसाब से मैं बाद में सवाल पूछने वाली थी, लेकिन आपने उसी के हिसाब से जवाब दे दिया। नाहिद अकील, मैं आपके पास आ रही हूँ, आपको कितनी उम्मीद है वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman से, क्योंकि पहली मर्तबा ऐसा होने जा रहा है कि कोई महिला वित्त मंत्री Budget पेश करेंगे?
देखिए, इतने सर्वोच्च पद पे इंदिरा गांधी जी के बाद एक महिला वित्त मंत्री पूर्णकालिक आई है। निश्चित तौर पर Budget में हमें उस तरह की उम्मीद नहीं कि शायद ये करें, क्योंकि ये वर्किंग लेडी है। नहीं तो जब भी Budget आता है तो गैस सिलेंडर महिलाओं के प्रसाधन को लेकर के ही रोक दिया जाता है कि औरत मतलब वो सजेगी और खाने के लिए और पकाने के लिए उसका इंतज़ाम होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं सोचा जाता।
हम्म। हम्म।
मैं चाहती हूँ कि निर्मला जी जेंडर बजटिंग करें उन उन क्षेत्रों में जिसमें औरत कंधे से कंधा मिलाकर चल सके।
हम्म। हम्म।
सपोज अगर इतना देश में जो है तीन करोड़ से ज़्यादा सिंगल विमेंस हैं, उनके डेवलपमेंट के लिए, उनके नौकरी के लिए, उनके लोन के लिए Budget होना चाहिए।
हम्म।
देश में महिला पुलिस को अपग्रेड करने के लिए उसका Budget होना चाहिए। महिला थाना एकदम सोती हुई अवस्था में होता है, गाड़ियां नहीं होती, उनके आने जाने का संसाधन नहीं होता। रूरल एरिया में अगर थाना होता है, कभी ऐसी ज़रूरत पड़ती कि महिला वहाँ स्टे कर सके, महिला पुलिस तो नहीं कर सकती है, वैसी बजटिंग होनी चाहिए।
हम्म।
हमारी जुडिशियरी में ये इतना अगर जो पीसीएसजे का एग्ज़ाम दिया जाता है उसके लिए अलग से एक Budget होना चाहिए। जो एजुकेटेड महिलाएं हैं, पढ़ रही हैं, बच्चियाँ आगे बढ़ रही हैं, कि ज़्यादा से ज़्यादा महिला जजेस बन सकें, क्योंकि जब महिलाओं से संबंधित मामले होते हैं तो तमाम ऐसे जजों की हम लोगों ने उनके मुंह से ये सुना है कि ये फेक केसेस लाए जाते हैं।
हम्म।
महिला जज बैठेगी तो वो उसको सुन सकती है, तसल्ली से कर सकती है। कारपोरेट को लेकर के वहाँ पर sexual harassment at work place committee बनी है, ना तो प्राइवेट ना तो सरकारी, दोनों संस्थानों में बनने के बाद कहीं भी ये लागू नहीं हुआ है।
हम्म।
तो जेंडर बजटिंग होनी चाहिए उन क्षेत्रों में। आज हमारी महिला पायलट होती हैं, तमाम जगह असुविधाएं होती हैं, इस तरह का Budget होना चाहिए कि चहुमुखी विकास औरतों का हो सके, सिर्फ उनके सजने संवरने के Budget ना आए।
कुल मिलाकर अभी तक महिलाओं को किचन से समेट कर किचन तक ही या फिर साथ साथ जा इन सब चीज़ों पर समेट कर रख दिया जाता था, इन सभी चीज़ों के इर्द गिर्द ही घुमाया जाता था।
नहीं दीपा जी,
आपको ये उम्मीद है? नहीं, एक मिनट आपके पास आऊँगी। अब आपको ये उम्मीद है क्योंकि महिला वित्त मंत्री हैं, लिहाजा आप ये कह रही हैं कि बाहर भी अलग अलग सेक्टर्स पे पुलिस बल में को बढ़ाने की बात हो, अलग अलग महिला जज की बात हो, आप कह रही हैं कि अलग अलग सेक्टर्स पर ध्यान देना होगा वित्त मंत्री को। नाहिद अकील।
दीपा जी,
जी बिल्कुल, मैं यही कह रही हूँ और उम्मीद भी करती हूँ। अगर देश में गृह मंत्री बन सकती हैं महिला और वो एक अनुभव लेकर के आ रही हैं, फिर उनको उनके काम के बेसिस पे ही वित्त मंत्री बनाया गया आज, तो आज महिलाओं को उनसे बहुत उम्मीद है और मैं, मैं आशावान हूँ कि वो करेंगी।
हम्म। हम्म, ठीक। अनीता अग्रवाल।
दीपा जी, हाँ दीपा जी, सबसे बात है इन्होंने कहा है कि महिलाओं के विभिन्न सेक्टर में ध्यान देना चाहिए, बात इनकी बिल्कुल सही है और शायद इनको ध्यान होगा कि हमारी सरकार ने ध्यान दिया है, महिलाओं की शिक्षा पे ध्यान दिया, महिलाओं के कानून व्यवस्था पे ध्यान, स्वास्थ्य पे ध्यान दिया।
हाँ। हम्म।
ऐसा नहीं है कि वो खाली सौंदर्य, नहीं नहीं Budget नहीं नहीं आपको शायद नहीं पिछले Budget में नहीं नहीं आप भी सड़क पे रहती है, हम भी सड़क पे ही रहते
Budget और ध्यान देना दो अलग चीजें होती हैं अनीता जी। मैं खूब सड़क पे रहती हूँ, खूब कानूनी Budget, जेंडर बजटिंग और
नाहिद अकील एक बार सुनिए
हैं, हम
Budget ट्रैक करती
ना, वो क्या
भी सड़क पे ही
हूँ मैं।
कहना चाहते हैं एक बार पूरी बात सुनिए, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं ना।
रहते हैं, लेकिन आपने पिछली बार देखा उन्होंने जो ये जो आप विधवा है या वृद्धावस्था है या अकेली जो महिला रहती है उनके उनके लिए भी ध्यान दिया गया था, पिछले Budget में भी ध्यान दिया गया था। और सबसे बड़ी बात है उनकी शिक्षा के लिए भी Budget का ध्यान दिया गया कि मैं लड़कियों की शिक्षा इंटर तक फ्री दी जाएगी, आगे उनको दूसरी शिक्षा में उनको लोन दिया जाएगा, उनकी पूरी शिक्षा, महिलाओं की शिक्षा पे पूरा ध्यान दिया गया है।
हम्म।
और जहाँ तक हमारी सरकार है, ये सरकार ये हमने देखा है कि ऐसे जो सबके लिए बहुत अच्छा विचार रखती है, बहुत अच्छा सोचती है, जिस वजह से उन्होंने आम नागरिक को पूरी सुरक्षा दी है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो।
हम्म। अनीता अग्रवाल, कहने से नहीं होगा, अब तो Budget में आपको वो प्रावधान लाने होंगे।
महिलाएं भी जो वर्क करती है, सुनिए, जो महिलाएं वर्क करती है, वे जो महिलाएं वर्क करती है उनके लिए भी टैक्स माफ किया गया था और महिलाओं के लिए टैक्स माफ किया गया था, ऐसा नहीं।
अनीता अग्रवाल, नाहिद अकील वही तो कह रही हैं।
और सबसे बड़ा शिक्षा पे भी, उनके कानून व्यवस्था पे भी, उनकी हर जगह पे उनके, और पिछली बार कानून व्यवस्था थानों के लिए भी कहा गया था और उसके लिए Budget दिया गया था, हर चीज के लिए Budget दिया गया था।
आप सुनिए तो पहले। हम्म।
इस बार भी आप ऐसे देखिए पूरी तरह से Budget आएगा महिलाओं के लिए, क्योंकि हम जो सबका साथ सबका विकास लेके चलती है वो महिला और पुरुष को अलग नहीं करती।
मैं, मैं अभी याद दिलाना चाहूंगी मैम।
ठीक है अनीता अग्रवाल, सिर्फ कहने से नहीं होगा ना, आप तो वो करके दिखाना पड़ेगा क्योंकि आपके पास मौका है ना।
नहीं तो हमने कहा पिछले Budget में
दीपा जी,
वही तो नाहिद अकील कह रही है।
आप देखिए, पिछले
हाँ कहिए।
दीपा जी, अगर अनीता जी रुक
दीपा जी पिछले Budget में पास हुआ है, पिछले Budget में हुआ है।
हम्म।
जाएं तो मैं याद दिलाती हूँ।
हाँ बताइए।
सैनिटरी नैपकिन पे 18% दीपा जी Budget पास हुआ था।
हम्म।
मैं आपको बताती हूँ, टैक्स लगा था। दूसरी बार आप कह रही सिंगल वेमन, विधवा वेमन, वही हेमा मालिनी जी मथुरा में जाकर के कह के आई थी कि ये जो औरतें हैं इनके पास इनको क्या ज़रूरत है, और जो वहाँ पर रह रही हैं वृद्धाश्रमों में और इनके पास बहुत बैंक बैलेंस होता है, इनको ज़रूरत नहीं, ये बनती हैं।
हम्म।
तभी मैंने पेपर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि सारी एकल महिलाओं से हेमा मालिनी माफ़ी मांगे।
हम्म।
तो वो बात हम लोग भूलते नहीं हैं।
देखिए हेमा जी ने
Budget पास होना और सरकार चला के कुछ कर देना दो अलग चीजें होती हैं।
Budget मतलब ये होता है कि वो Budget आएगा, हम देखेंगे कहाँ कितना किस कैसे कैसे खर्च हो रहा है, उसका एक मानक होता है, उसके बाद देखते हैं कि कितना विकास औरत का हुआ। सिर्फ जबानी खर्च से नहीं, आज अगर Budget रिलीज होगा तो उसको खर्च करने के लिए पूरा एक नीति बनेगी, कैसे कैसे कहाँ
देखिए
बिल्कुल
खर्च होना है।
आप देख
अनीता अग्रवाल, हमने ये कर दिया, हम ये करेंगे, इससे काम नहीं चलेगा ना, क्योंकि वो तो आपको करके दिखाना पड़ेगा।
नहीं, हमने किया है, हमने किया है, पिछली
तो वही तो नाहिद
आप
बार हमने
अकील कह रही है,
बताइए मुद्रा
किया है, हमने
आप सुनिए ना, सरकार चलाने में Budget पेश
लोन में क्या हुआ, मुद्रा लोन में क्या हुआ?
नहीं,
करने में हर दिन का अंतर
आप जाइए
आप बताइए महिलाओं के business के लिए
होता है, वही तो नाहिद अकील कह रही है।
बैंक में इतना बड़ा बड़ा लिखा रहता है, लोन नहीं मिलता है लोन।
नहीं, महिलाओं के लिए नहीं नहीं मिलता है।
मैं एक सोशल एक्टिविस्ट के साथ business वुमेन हूँ, मैं दस बार जाती हूँ बैंक में, इतना बड़ा बड़ा यूनियन बैंक में लिखा रहता है गृहिणियों के लिए और औरतों के लिए लोन।
महिला
फिर जब पूछो तो कहो मैडम ये सरकार ने कहा है, हमने लिख दिया है, लेकिन हम लोगों ने आज तक एक भी लोन नहीं दिया।
क्या आपने उसकी
मुद्रा लोन,
इसका जवाब ठीक, इसी का
कंप्लेन कैसी क्या बात है, उसकी कई लोग महिलाओं को
मुद्रा लोन
जवाब नहीं नहीं
मिला है,
आप चलिए यूनियन
ठीक
कई महिलाओं को
बैंक।
है, नाहिद अकील इसी का जवाब लेते हैं ना अनीता अग्रवाल से।
लोन मिला है और सब्सिडी भी माफ हुई है, कई महिलाओं को लोन मिला है business के लिए, सब्सिडी भी माफ हुई है, ऐसा नहीं है कि नहीं मिला। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना महिला मिली अठारह
अनीता अग्रवाल आप नहीं सुनिए तो नहीं,
मुद्रा लोन आज का नहीं था, बहुत पुराना था, इसको खाली कढ़ा गया है। जाके देखिए बैंक में, एक कॉमन इंसान बन के जाइए, बैंक मैनेजर क्या देता है, एक को भी मुद्रा लोन ग्यारह परसेंट ब्याज ले रहे हैं, जैसा लगता है प्रचार में कि फ्री में लोन बट रहा है।
अनीता अग्रवाल जवाब दीजिए अनीता अग्रवाल।
नहीं, आप देखिए कई नहीं, जो ये कह रही है ग्यारह परसेंट, कई महिलाओं के लिए सब्सिडी माफ की गई है।
कई क्या भाई, रूल रूल होता है, कई कौन है वो?
हमने रूल, अरे रूल नहीं, महिलाओं के लिए सब्सिडी माफ है, ऐसा नहीं।
आप अनीता जी, आप मेरे साथ अभी निकलिए, अभी चलिए, अभी निकलिए, अभी चलिए।
आप देखिए, आपको आप business वुमेन महिलाओं के लिए पूरा लोन दिया जा रहा है। कई महिलाएं जो फैक्ट्री चला रही हैं, काम कर रही हैं, business कर रही हैं, मैं महिला व्यापारी नेता भी हूँ और मैं बता सकती हूँ कि व्यापारी महिलाओं ने बहुत सा लोन लिया है।
यही यही चीज यही चीज नाहिद अकील कह रही है कि हम आम महिलाओं की बात कर रहे हैं, हम गृहिणियों की बात कर रहे
गाजियाबाद में जो फैक्ट्री चला रही है महिला, उन्होंने लोन लिया है, कानपुर की महिलाओं ने लोन लिया है, व्यापार मंडल की महिलाओं ने लोन लिया है।
मैम मैं
हैं, नॉर्मल
केनरा बैंक,
business कर रही हूँ,
महिलाओं की बात कर रहे हैं। अनीता अग्रवाल,
सुन लीजिए,
सुनिए सुनिए, मैं business कर रही
BJP के नेताओं की हम
नहीं
हूँ,
लोग बात नहीं कर रहे।
आप business कर रहे मान रहे हैं कर रहे
सुनिए सुनिए, मैं बता रही हूँ, मैं business कर रही हूँ, मुद्रा लोन के लिए अप्लाई ग्यारह परसेंट तो मिलता नहीं। उसके बाद मैं एफडी के अगेंस्ट लोन लेके business कर रही हूँ, वो इजीली मिल जाता है, छः परसेंट एफ डी का इंटरेस्ट, नाइन्टी परसेंट आपको लोन मिल जाता है, छः परसेंट पे आपको ब्याज देना पड़ता है। मुद्रा लोन में ग्यारह परसेंट देना पड़ता है, और एफडी लोन में आप एफडी के अगेंस्ट लीजिए, विद इन फिफ्टीन मिनट आपके खाते में पैसा आ जाता है। तो आपकी सारी पॉलिसी कहाँ गई, कहाँ Budget चला गया? आप चलिए अभी यहाँ से निकलिए किसी भी बैंक में, हजरतगंज में, चाहे एसबीआई में चलिए, चाहे यूबीआई में चलिए, जिसमें भी चलिए, अगर बैंक वाला बता दे।
देखिए वो बैंक वाले क्या कह रहे हैं अलग बात है, लेकिन हमारी सरकार की पूरी योजना का ऐसा कुछ लगता है उसको आपको कंप्लेन करना चाहिए, वहां के लोगों से कंप्लेन करवानी चाहिए कि बैंक इस तरह से कर रहा है, उस पर कार्रवाई होगी।
ठीक, अनीता अग्रवाल आप सुनिए ना, ठीक है अनीता अग्रवाल, हम BJP के नेताओं की बात नहीं कर रहे मैडम, हम BJP के नेताओं की बात नहीं कर रहे, महिला नेताओं की हम लोग बात नहीं कर रहे, हम आपकी बात नहीं कर रहे, हम नॉर्मल महिलाओं की बात कर रहे हैं, गृहिणियों की बात कर रहे हैं, उनके लिए क्या सहूलियत होनी चाहिए इस पर बात कीजिए ना।
हाँ, नॉर्मल महिलाओं की मैं बात कर रही हूँ मैं।
हमने ये किया वो किया, ये क्या होता है?
दीपा जी, मैं बिजनेसमैन महिलाओं की लोन की बात है, व्यापारी महिलाओं के नेता होने के नाते मैंने देखा कि बहुत सी महिलाएं, व्यापारी महिलाएं लोन लिए हैं और लोन से बहुत अच्छा business चला रही हैं। किन्होंने अपने ब्यूटी खोली है, कई फैक्ट्री खोली है, कईयों ने अपने पार्लर खोले, सब लोन लेके ही खोले हैं और उनको बहुत अच्छा सुविधा मिल रही है।
इत, बैंकों में इतने बड़े बड़े बोर्ड लगाने से लोन नहीं मिल जाता अनीता अग्रवाल, आप जाइएगा तो कभी, आप तो देखिएगा ना,
हाँ, नहीं बोर्ड नहीं, बोर्ड नहीं, लोगों ने देखिए हमने कहा जहाँ जाओ बैंक नहीं कर रहे उनकी आप कंप्लेन कर सकते हैं, कंप्लेन हुई है, लेकिन ऐसा नहीं कि बैंक लोन नहीं दे रही। आप सरकारी बैंकों में जाइए, चाहे केनरा बैंक में जाइए, चाहे एसबीआई में जाइए, चाहे यूनियन बैंक में जाइए, सब में लोन की सुविधा उपलब्ध है।
कंप्लेन कीजिए और फिर उलझा दीजिए। नहीं नहीं अनीता अग्रवाल, अनीता अग्रवाल, लोन ना मिले तो कंप्लेन कीजिए और कंप्लेन कीजिए तो उलझा दीजिए।
नहीं नहीं, अगर मैं कहती कोई कोई एक आध बैंक का व्यक्ति हो सकता है जो आनाकानी कर रहा, मैं नहीं कहती कि सब, लेकिन उसकी आप कंप्लेन कीजिए, हेल्पलाइन नंबर है, आप दीजिए उनको, करिए कि आप उनके लिए। देखिए अब तो इस समय आप चाहे मुख्यमंत्री हो चाहे विधायक, सबकी ऑनलाइन है, हेल्पलाइन है, इतनी सुख सुविधा जो अब की दी गई है शायद ही कभी दी गई हो कि आप अपने पूरी तरह से कह सकते, सोशल मीडिया हमारा इतना एक्टिव है, उसमें कह सकते हैं, ऑनलाइन कह सकते हैं, ऑनलाइन शिकायत हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि महिलाओं को लोन नहीं मिलते या
इतना आसान,
इतना
महिलाएं
जितना आसान आप समझ
आसान आप
वर्क नहीं करती है।
रही हैं ना अनीता अग्रवाल, इतना आसान अगर होता तो देश कहीं
बता रही हैं उतना आसान होता नहीं है।
ये
और निकल गया होता।
हाँ, इतना आसान जी।
इतना आसान नहीं है नाहिद अकील, इतना आसान नहीं है जितना आसान आप समझ रही हैं और ले रही है अनीता अग्रवाल।
देखिए, सिर्फ एक सब्जेक्ट तक नहीं इशू करना चाहिए, ये Budget है,
हाँ
हम्म
इससे पूरे एक अप्रैल से लेकर के 31 मार्च तक का हमारा हिसाब किताब होता है
हम्म
बिल्कुल
और इसी के सहारे आगे फिर वो आ, Budget जाता है कि पिछले साल का इतना था तो इसी बेस पे परफॉर्मेंस अच्छा है तो आगे इसमें क्या इंक्रीज करना क्या डिक्रीज करना है।
हम्म
तो ये महिलाओं की अगर बात हो तो महिलाओं को हर क्षेत्र में कंसीडर करना चाहिए और उस क्षेत्र में अलग से, इसीलिए मैं जेंडर बजटिंग की बात कर रही हूँ।
हम्म
जेंडर बजटिंग मतलब है कि चारों दिशा में महिलाओं का विकास बराबर होना चाहिए, ऐसा Budget बनना चाहिए, उनकी सुरक्षा पे Budget बनना चाहिए, महिलाओं को पढ़ाई के लिए Budget बढ़ना चाहिए, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बढ़ना चाहिए, पॉलिटिकल ग्रोथ के लिए Budget बढ़ना चाहिए,
ये हुआ है, ये देखिए पिछली बार भी ऐसा
एक मिनट अनीता
वो सारे पिलर पे।
Budget बना है, आपने शायद पिछले Budget को देखा, वो सब इन चीजों को ध्यान में रख के किया गया है।
अग्रवाल, एक मिनट बोलने दीजिए उनको पहले। अनीता अग्रवाल पहले सुनने की क्षमता तो रखिए, बोलने दीजिए ना,
देखिए, अगर
हाँ बताइए।
उनकी बात पूरी होने तो दीजिए।
आज हम ये बात करेंगे तो शायद कल उसमें कुछ इजाफा हो जाए या एक Budget के बाद फिर मौका दिया जाता है, उसको बाद में सुधारा जाता है। कल हम आप शायद Budget पेश हो रहा होगा फिर बैठे होंगे चैनल पे, तो इसलिए हमें याद दिलाना बहुत ज़रूरी है कि
बिल्कुल सही कह रही है।
अनीता अग्रवाल, नाहिद अकील सिंपल सी बात कह रही है, वो कह रही है कि हर क्षेत्र में विकास होना होगा महिलाओं का, सिर्फ आप किचन तक ही उनको समेट कर मत
हमें इन इन चीज़ों पे चाहिए है।
नहीं तो हम भी यही कह रहे हैं कि
रखिए, आप चारों दिशाओं में उनको ले जाइए ना, उनका विकास कीजिए, विस्तार से विकास कीजिए ना, तभी आप खुल के कह सकती है कि हमने विकास किया।
नहीं नहीं दीपा जी, दीपा जी यही हम भी कह रहे हैं कि महिला देखिए कामकाजी महिलाओं के लिए Budget अलग से पास होता है, अलग से पेश होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता, उनके लिए अलग होता है, घरेलू सुविधा अलग होता है, सब अलग अलग तरीके से Budget पे होता है।
अच्छा, कल शिक्षा और महिलाओं की सुरक्षा के लिए क्या कीजिएगा Budget में?
ऐसे ही पिछली बार भी हुआ है, आप पिछला Budget निकाल के देखिए, उसमें दिया गया है कामकाजी महिलाओं के लिए अलग दिया गया, दूसरी महिलाओं को, और वही स्थिति को लेकर ये हमारी एक बहुत अच्छी बात है कि अब की एक महिला हमारी मंत्री है तो वो विशेष ध्यान देंगी, हमें पूरी उम्मीद है।
हम्म हम्म ठीक है। अब इससे इतर शिक्षा और सुरक्षा के लिए कल Budget में क्या कीजिएगा बताइएगा जरा, क्या होना चाहिए शिक्षा और सुरक्षा के लिए? महिला सुरक्षा बहुत बड़ा मुद्दा है। महिलाएं तो ये तक कहते हैं कि हम भले ही दो रोटी कम खा लेंगे, लेकिन हमारी जो बच्चियां बाहर जाती है उनके लिए सुरक्षा पहले सुनिश्चित होनी चाहिए।
अनीता अग्रवाल।
बिल्कुल सही बात है, सुरक्षा के लिए दृष्टि से पिछली बार भी देखिए महिला थानों के लिए महिला पुलिस उसके लिए सब व्यवस्था की गई थी और जगह यहाँ तक कि हम हमारे यूपी सरकार ने जो है कॉलेज के बाहर या स्कूल के बाहर, नहीं नहीं पहले बार स्कूल के बाहर,
डिबेट को इतना टिपिकल मत बनाइए ना, इतना टिपिकल मत बनाइए, नॉर्मल वे में उसको लेके जाइए ना आगे। एक गृहिणी जैसे बात करती है, गृहिणियों को जिन जिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, नॉर्मल महिलाओं को, लड़कियों को जिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उस पर बात कीजिए।
देखिए महिला, देखिए लड़की की सुरक्षा के लिए बिल्कुल
टिपिकल क्यों बना रही है आप?
नहीं, टिपिकल नहीं बना रहे हैं। देखिए सुरक्षा की जहाँ तक बात है कि महिला सुरक्षा भी हमारे लिए मेन है और उसकी उसके लिए भी महिला सुरक्षा के लिए Budget निकाला जाएगा और उसके उसके लिए अपने जो महिला पुलिस है उसको बढ़ाना, उसके लिए देखभाल करना या स्कूल में, स्कूल कॉलेज में उसका विशेष उनकी व्यवस्था करना, उसके लिए एक अलग Budget आएगा। शिक्षा का भी आएगा और उसकी सुरक्षा का भी आएगा।
हम्म,
हर बार आता है, कोई आज नहीं नया नहीं आएगा, हर साल हर साल उनका Budget निकलता है।
इसीलिए तो आपसे उम्मीदें ज्यादा हैं कि आप लोग कुछ अच्छा करेंगे ना, इसीलिए आपसे उम्मीद है, क्योंकि Budget तो हर बार पेश होता है।
नहीं, इसीलिए हम इसीलिए हम कह रहे हैं कल आप जब Budget आएगा तो आप देखिएगा ना। अभी तो मैं, अभी हमें भी आशा है, आपको भी आशा है, हम भी उसी आशा के अनुसार कह रहे हैं।
इसीलिए अनीता अग्रवाल, इसीलिए पहली बार, पहली दफा महिला वित्त मंत्री बनी, इसलिए तो उम्मीदें आपसे ज्यादा हैं कि आप लोग कुछ नया करेंगे, कुछ अच्छा करेंगे, फिर आपकी वही पुरानी लाइन।
नहीं तो नहीं नहीं पुरानी लाइन मैं कह उससे बढ़कर होगा। हमने क्या कहा, जो पिछले उससे बढ़कर ही होगा। हमने यही कहा है कि हर बार हम लोग ध्यान रखते हैं, अब की बार उससे और बढ़कर करेंगे। क्योंकि अभी उन्होंने देखिए सबसे पहले जो आता है उन्होंने कहा कि हमारी सब्सिडी जो वो है सात परसेंट के तक की जाएगी। तो अब आप देखिए जो जीडीपी है जब सात परसेंट तक उन्होंने बोली है तो बट नेचुरल है कि वो उसको और अच्छे से देंगी, अच्छे से पेश करेंगी और महिलाओं के लिए विशेष ध्यान दिया जाएगा।
हम्म हम्म
पहले मैंने फिर कहा हमारी सरकार सबके लिए सोचती है, खाली महिलाओं के लिए नहीं, सब सबके लिए, और महिलाओं के लिए विशेष ध्यान देगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
बिल्कुल। और नाहिद अकील, महिलाएं भले ही वो हाउसवाइफ हो, कामकाजी महिलाएं हों, लड़कियां हों, सभी के लिए सुरक्षा तो सुनिश्चित करनी पड़ेगी। और महिलाओं से लगातार हमने भी बात की, जगह जगह हम भी गए, हम लोगों ने भी बात की, महिलाओं का तो कहना यही है कि Budget को एक बार ही हम लोग थोड़ा सा मैनेज कर लेंगे, लेकिन बाहर जो बच्चियां उनकी पढ़ती हैं, जो महिलाएं कामकाजी है वो निकलती है, उनके लिए भी सुरक्षा सुनिश्चित होनी चाहिए।
देखिए, मैं बताना चाहूँ तो लिस्ट है लंबी।
हम्म।
आ, क्या अनीता जी को ये मालूम है कि राज्य महिला आयोग के जो सदस्य पूरे प्रदेश में हर राज्यों में होते हैं,
हम्म।
हम्म।
क्या उनके बैठने के लिए क्या आप Budget नहीं बढ़ा सकती? बढ़ाना चाहें तो महिला सुरक्षा बहुत अच्छी तरीके से हो सकती है, वहाँ उनके एक ऑफिस की व्यवस्था होनी चाहिए।
हम्म।
प्रदेश भर से आपको राज्य महिला आयोग के सदस्य बनाना चाहिए, चौबीस पच्चीस जो भी बनाते हैं उनको एक एक मंडल में बांटना चाहिए। बीच मंडल में एक राज्य महिला आयोग का दफ्तर होना चाहिए, हर जिले पर होना चाहिए कि वहाँ का आप एक कर्मचारी आपका बैठे, महिलाएं बैठे।
हम्म।
उसके अलावा शौचालय की बात आप इतना करते हैं, शौचालय पे ही पूरी सरकार टिकी हुई है। आज बताइए, आप अभी यही चैनल से उठ के बाहर जाते हैं, आपको शौचालय इजीली मिल जाएगा महिलाओं के लिए?
बिल्कुल। मैं अब
हर
हाँ, जवाब दीजिए ना
नहीं नहीं एक सेकंड, एक
सुनिए
इसका, हाँ या ना में
सेकंड, एक सेकंड,
सुनिए, खाली
जवाब दीजिए अनीता अग्रवाल,
नहीं
आप लखनऊ की
हाँ या ना में
दीपा जी आप यहाँ
बात मत करिए,
जवाब दीजिए ना को ऐसे
से।
PRadesh,
नहीं, दीपा जी एक
घुमाइए मत, गोल गोल मत
आप खाली लखनऊ
सेकेंड, नहीं
घुमाइए, रेबड़ी मत बनाइए उसका।
की बात ना करिए कि जीपीओ के बगल में आप बता देंगी।
नहीं, हाँ वही मैं वही मैं आपसे कह, मैंने
Uttar PRadesh में खाली लखनऊ नहीं होता है, पूरे
यहाँ स्टूडियो में बैठ के कहना
लखनऊ में, हाँ देश की
देश में खाली लखनऊ नहीं
बहुत आसान होता
बात बता रही हूँ
होता है।
है अनीता
दीपा जी,
आप औरत बाहर निकलती हैं, औरतें बाहर निकलती
अग्रवाल। नहीं नहीं, स्टूडियो में बैठ के आसानी से आप कह सकती हैं, बाहर
दीपा जी
हैं, कॉमन टॉयलेट
निकल के आपको सुविधाएं
एक
महिलाओं के लिए नहीं
मिलती है क्या वाकई
सेकंड एक
मिलता है।
में? एक महिला होने के नाते आप जवाब
सेकंड, मैं आपको दीपा जी
मैं
दीजिएगा,
दीपा जी
गांव-गांव जाती हूँ, पेट्रोल पंप पे जाना
ठीक है?
दीपा जी हाँ
पड़ता है।
हाँ ठीक, हाँ बताइए।
वही बताना चाह रहे हैं कि पेट्रोल पंप पे भी उस समय व्यवस्था हमारी सरकार ने कराई थी।
सब आप ही की
नहीं, गोल गोल बात को मत
नहीं सुन लीजिए,
सरकार ने कराया,
घुमाइए ना। नहीं
अटल जी की सरकार में
उससे
अनीता अग्रवाल
उन्होंने स्पेशल
पहले नहीं था, उससे
घुमाइएगा मत।
कहा था, अटल जी की सरकार में हुआ था, हमें अच्छे से याद है।
पहले नहीं था। मैं 20 साल से क्षेत्रों में दौड़ रही हूँ और खाली आप ही के, जब से पेट्रोल पंप चल रहा है तब से ये निश्चित हुआ था कि पेट्रोल, ओए होए।
हाँ अटल जी की सरकार में थी। नहीं नहीं नहीं, आपको शायद याद नहीं होगा, आपको शायद याद नहीं होगा, जब अटल जी के समय पेट्रोल पंप वगैरह दिए जाए तो उन्होंने स्पेशली बोला था कि
अब आप
अनीता
वहां पे
लिखित लाया
अग्रवाल
नहीं लिखित
करिए, लिखित
ठीक है,
हम बता रहे हैं आपको,
लाया कर।
नाहिद अकील एक मिनट, एक मिनट ना
आप उसका अगर देखेंगे उस समय तो अटल जी की जब सरकार थी तो इस पर विशेष ध्यान तब भी दिया गया था। और आज शौचालय के लिए आप देखिए, आप कहीं भी जाइए पूरे प्रदेश में, मैं भी जाती हूँ, दौरा करती हूँ, महिलाओं की व्यवस्था अलग से है, हर जगह शौचालय की व्यवस्था है, बल्कि जितनी हम लोग आवाज ऊंची नहीं, जो मतलब आप ये कह रही है कि हमारी सरकार, हमारी सरकार संघर्ष से आती है, सोचती है कहाँ पे क्या
सुनिए ना अनीता अग्रवाल मैडम, आवाज नहीं नहीं आवाज ऊंची करने से कुछ नहीं होगा ना, आराम से बात करते हैं ना, आराम से बात करते हैं। सुनिए तो यहाँ स्टूडियो में बैठ करके, स्टूडियो में बैठ करके अनीता
अनीता जी,
कमी है, उसको
अग्रवाल
मैं
पूरा करती है।
ये कहना, नाहिद अकील एक मिनट, स्टूडियो में बैठ करके ये कहना बहुत आसान होता है, बहुत इजीली आपने कह दिया कि मुझे सारी सुविधाएं मिलती हैं, तो
कितना जी
ग्रीन टी थोड़ा पानी दे देना, थोड़ा पानी।
फिर अभी तक जो महिलाओं के द्वारा सुझाव वित्त मंत्री को मिल रहे हैं वो झूठे हैं क्या? महिलाएं जो कह रही हैं कि मूलभूत सुविधाएं महिलाओं को नहीं मिलती, वो गलत है क्या?
देखिए महिलाओं को कौन कौन सी महिला के जो हमें सुविधाएं नहीं मिलती है। देखिए पहले से लेकर अगर आज तक आप देखेंगे, मैं
आपके बगल में बैठी है ना नाहिद अकील, वो महिलाओं की समस्याओं को आपके सामने रख रही है, मानने को तैयार है नहीं?
नहीं तो हम भी हम भी इनको उसका जवाब दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं दे रहे हैं।
आपको लगता है कि जो सुविधाएं आपको मिलती है वही देश की आम महिलाओं को मिलती है?
देखिए देखिए पूर्ण रूप से संतोष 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 आदमी नहीं किसी को दे सकता, लेकिन आप ये देख लीजिए कि जितनी महिलाओं को सुविधा धीरे धीरे आगे बढ़ाई जा रही है, बढ़ाई, और आज महिला काफी खुद आगे पहुंच चुकी है। ऐसा नहीं हर जगह हर फील्ड में महिलाओं का अपना स्थान है, अपनी बात रखती है।
नहीं, जो सालों से Budget में होता आया अनीता अग्रवाल, जो सालों से Budget में होता आया, आप लोग भी वही लेकर आएंगे तो फिर आपने नया क्या किया?
और आज महिलाएं जितनी जितने जितने अच्छे तरीके से हैं, आज घरेलू महिलाएं भी अपने, आज घरेलू महिलाओं को भी आप देखिए, वो भी एक अपना अस्तित्व रखती है।
क्या कीजिएगा नया बताइएगा जरा।
पहले घरेलू महिलाओं की कोई वैल्यू नहीं होती थी, आज आप जाके देखिए।
आप हर चीज को पहले और अब में ना कंपेयर कीजिए।
नहीं इसलिए कंपेयर करना पड़ेगा क्योंकि अब पहले हमें फर्क आ चुका है, जब फर्क आ गया तो
पहले फर्क ये था कि 475 में गैस भरवा लेती थी, अब फर्क ये है कि 900 रुपए में गैस भरवाती है। फर्क इतना है,
जी नहीं, ऐसा नहीं है। उसकी सब्सिडी क्यों महिलाओं को क्या हम लोगों ने गैस सिलेंडर दिए नहीं है?
यही फर्क है। आप जाइए गांव में, आप जाइए गांव में कोई दूसरा सिलेंडर आज तक भरा नहीं है मैम।
गांव में दिए नहीं, गैस सिलेंडर नहीं दिए? आप ये बताइए, उज्ज्वला योजना के तहत हम लोगों ने नहीं दिया क्या?
आज तक उज, उज्ज्वला योजना का एक सिलेंडर मिला, उसके बाद आप मेरे साथ चलिए, मलिहाबाद चलिए, बाराबंकी चलिए, यही चिन्हट चलिए, दूसरा सिलेंडर नहीं भरवा पाए वो गांव वाले, आज तक दूसरा नहीं भरवा पाए मैम।
नहीं दिया? किसने कह दिया आपको? हाँ चलिए, सबको दिए गए हैं, दूसरा सिलेंडर भी दिया गया है। नहीं भैया, दूसरा भी है, दूसरा भी है, दूसरा भी है, उसकी
थोड़ी देर के लिए अनीता अग्रवाल, थोड़ी देर के लिए राजनीति को अलग रख दीजिए ना।
देखिए आप कैसे मान रहे आज हमारे उसी
देखिए
नहीं अनीता
कानून
प्रैक्टिकल बिल्कुल अलग
अग्रवाल, थोड़ी देर के लिए अपने राजनीतिक
प्रैक्टिकल के हिसाब से हमारी
होता है।
हित को अलग रख दीजिए, रख दीजिए, उसके
सरकार भी आई है।
आप
बाद बात कीजिए ना।
आज उज्ज्वला योजना और हम लोगों ने जो सौभाग्य योजना दी है, उनको जो बिजली की व्यवस्था दी है, उसी की वजह से हमारे जनता ने सरकार को स्वीकार भी किया है।
अब मैं बताती हूँ
ऐसा नहीं है कि नहीं।
अनीता अग्रवाल, अगर अच्छा होता मैडम, अच्छा होता अगर राजनीतिक हित को अलग रख के आप बात करती, अच्छा होता, लेकिन आप नहीं कर रही हैं।
आपकी बिजली का योजना। बिल्कुल आप प्रैक्टिकल करिए।
नहीं देखिए,
देखिए, आप बिजली की बात करती हैं, गांव-गांव में पंद्रह सौ रुपये में कनेक्शन आपने दे दिया। पहले क्या होता था कि मीटर नहीं लगता था, गलत भी इस्तेमाल होता था, अच्छा भी इस्तेमाल होता। लेकिन आज क्या है, मीटर जो आज लग रहे हैं इतनी तेज चल रहे हैं, इतना इतना बिल और कनेक्शन लगा भी नहीं, बिल काटे जा रहे हैं। मैंने एक एक गाँव के बीस-बीस लोगों को कलेक्ट करके धरना दिया है कि उनके यहाँ बिजली लगी नहीं और बिल पहुँच रहा है। ये आपका बिजली की सुविधाएं हैं, मैं बता रही हूँ। जो मीटर गाँव में लग गए बेचारे एकदम आज निहत्थे हो गए हैं क्योंकि बिल बहुत आ रहा है।
देखिए, हम आपकी बात को गलत नहीं कहेंगे, कभी कहीं कहीं ऐसा हो सकता है,
नहीं नहीं
और नहीं, अब मुद्दे पू,
मैंने कहा गलत नहीं हो, कहीं
अनीता अग्रवाल,
पूरा बोलने दीजिए।
कहीं ऐसा हो सकता, ऐसा नहीं
स्टूडियो से बाहर निकलकर, आप
एक एक
कि सभी जगह है।
अपने घर से बाहर
देखिए देखिए
देखिए,
निकलकर, एसी वाले रूम से
मुद्देवार
हर चीज को
बाहर निकलकर आप
बात करिए
सुधरने में,
गांव देहातों का
दीपा जी।
संवारने में समय लगता है।
दौरा किए आप।
दीपा जी देखिए, ए, एक बिजली की बात हो गई, दूसरे आप महिला सुरक्षा की, आप वन एट वन आशा ज्योति केंद्र दो चल रहा है, मैं मानती हूँ मेरे तमाम मिलने वाले वहाँ काम कर रहे हैं, तीन तीन महीने तनख्वाह नहीं मिलती है।
हाँ। हम्म
अगर ये जेंडर बजटिंग का सब्जेक्ट नहीं है, आप बताइए कि वो बेचारी चौबीस घंटा काम करती हैं, सेवन टू ट्वेंटी फोर होता है उनका काम, और उसके बाद उनको तीन तीन महीने महीने तनख्वाह नहीं मिलती है कॉन्ट्रेक्चुअल
हम्म
ऐसे कैसे, क्यों नहीं
सबसे बड़ा सवाल यही है ना नाहिद अकील,
बेसिस में भाई कैसे क्या नहीं मिल रही है
तनख्वाह क्यों नहीं मिलेगी?
सबसे बड़ा सवाल
जो व्यक्ति काम
भाई, पैसा है ही नहीं,
अनीता अग्रवाल,
कर रहा है तनख्वाह नहीं
पैसा है ही नहीं,
अनीता अग्रवाल पहले सवाल सुन लीजिए आप।
मिलेगी।
पैसा है ही नहीं, तीन तीन महीने तनख्वाह नहीं मिल रही, कैसे महिला सुरक्षा होगी? आप उसके लिए Budget निर्धारित करिए, टाइम से पैसा हो और डिमांड एंड सप्लाई जो आपके पास टाइमली Budget ट्रांसफर होना चाहिए।
हाँ,
आज Budget हो गया, अगर अप्रैल का काम है तो वो आपका Budget जब रिलीज होता है वो होते होते फरवरी हो जाती है। अब फरवरी में आपके पास इकट्ठे पैसा आ गया तो उसका क्या होता है, फिर एक फंड उठा करके ऑफिस के फर्नीचर मेंटेनेंस इसमें लग जाता, बाकी पैसा सिक्सटी परसेंट वापस कर दिया जाता। Budget की रिलीज कब होगी, ट्रांसफर कब होगा? आपने Budget हो गया, Budget ट्रांसफर होने में जनपदों तक महीनों लग जाते हैं और उस महीनों में काम लंबित होता है। कैसे आप बैकलॉग पूरा करेंगे आप?
देखिए, आप ये आप आ, ये आप सबकी बातें कर
इतना लंबा
तब
रही हैं, ये अब
प्रोसेस,
की नहीं, आज की
अब
इतना लंबा प्रोसेस
भाई, मैं
आज की नहीं है, आज की बात नहीं हो सकती।
अनीता अग्रवाल, ये आपको समझना चाहिए और समझना
मैं
आज आप देखिए पिछली
होगा।
मैडम डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट विजिलेंस कमेटी की 10 साल मेंबर रही हूँ, हर क्वार्टरली मीटिंग होती है,
बार का Budget जो है सारा तुरंत रिलीज हुआ था, नहीं पिछली बार।
ठीक है, ठीक है नाहिद अकील, ठीक
सांसद बैठता, छिहत्तर विभाग के लोग बैठते हैं, Budget आता नहीं है तो कहाँ से खर्च करेंगे वो लोग?
नाहिद जी ठीक है, इसका जवाब लीजिए अनीता अग्रवाल, बोलिएगा।
देखिए, जो ये बता रही है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जो इन्होंने बिजली की बात पे Budget जो है तुरंत नहीं पे आता है।
हम्म
अभी पिछली बार देखिए Budget आया है, उसको तुरंत लागू किया गया और दिया गया है। कहीं कहीं ऐसा, मैं ये नहीं कहती बिल्कुल सही है, कहीं कहीं ऐसा इनकी बात को मान सकती हूँ कि हाँ कहीं कहीं ऐसा होता होगा कि मीटर लग गया है, मीटर लग गया है, बिल अभी बिजली नहीं आई है, बिल आ गया होगा, लेकिन वहाँ पे कार्रवाई हुई।
कितनी आसानी से आप कह देती हैं अनीता अग्रवाल कि ऐसा ऐसा होता होगा। कितनी आसानी से आप कह देती हैं कि ऐसा होता होगा, जरा सा भी आपको गुरेज नहीं है।
आप देखिए कई जगह पे, कई जगह पे बिजली के लिए कार्रवाई की गई है, जहाँ पे गलत बिल आए हैं, गलत सब हुए वहाँ पे कार्रवाई हुई।
हाँ।
अभी इसी इसी आ, सरकार में हुई है। हम भी, हमने भी एक जगह कंप्लेन आई थी, हमने खुद इस इसको रखा था, तो उस कंप्लेन को तुरंत सुना गया है, तुरंत कार्रवाई हुई है।
हम्म।
अब जितने अधिकारी जागरूक होते चले जा रहे हैं, उनको मालूम है कि सरकार का डंडा हम पे चलता है, जनता का डंडा चलता है, क्योंकि जनता भी जागरूक हो चुकी है, सरकार की जनता भी बहुत जागरूक हो चुकी है।
हम्म।
अब ये कहना है कि जनता जागरूक नहीं है, जनता भी काफी जागरूक है, अधिकारी भी इस चीज को समझते हैं और काम भी हो रहा है। और जो Budget पेश किया जाता है उसको तुरंत लागू भी किया जाता है और तुरंत आता भी है। ये पहले व्यवस्था चलती थी ढीली ढाली, अब नहीं चलती, अब तुरंत काम होता है। उसका आसानी से कहते हैं, जो है वही कहेंगे ना हम।
कितनी आसानी से आप कह देती है अनीता अग्रवाल कि ढीली ढाली जो व्यवस्थाएं थी वो पहले थी, अब नहीं है हमारी सरकार में।
मैं बताऊं,
नाहिद
बिल्कुल नहीं है।
जी जी
आप देखिए घोटाले नहीं हमारी सरकार में, हमारी सरकार में
अकील, आप तो सामाजिक कार्यकर्ता है ना, सुनिए अनीता अग्रवाल,
अनीता
घोटाले
आप तफसील से सुनिए
जी
नहीं है,
जरा।
सुनिए, घोटाले
अनीता
हमारी सरकार में
से सब कुछ नहीं
अग्रवाल बहुत बोले,
जनता के लिए काम है,
होता।
अनीता अग्रवाल सुनिए जरा, नहीं अनीता अग्रवाल,
हमारे लिए जनता को सुविधाएं दी जा रही है, जनता के लिए आवास
अनीता जी,
अनीता अग्रवाल,
बनवाए जा रहे हैं, जनता के लिए
अनीता जी,
इतना आसान नहीं होता ना कुछ भी मैडम, इतना आसान चीजें नहीं होती जितनी आसानी से आप कह देती हैं, जितनी
शौचालय बनाए जा रहे हैं, जनता के लिए शिक्षा की व्यवस्था की जा रही है, जनता के लिए उज्ज्वला योजना, सौभाग्य योजना हम लोगों ने
अनीता जी,
आसानी से आप कह रही हैं
की है, हमने
अनीता जी,
इतना आसान नहीं होता।
आयुष्मान भारत की व्यवस्था की है, महिलाओं के लिए उसमें विशेष
सुनिए, सामाजिक कार्यकर्ता नाहिद अकील जगह जगह जाती है,
अच्छा
व्यवस्था की है।
लोगों से मिलती है, महिलाओं से मिलती है।
हमने देखिए,
सुनिए,
अनीता जी हमारा तो जवाब ले लीजिए।
हमने प्रेग्नेंट नहीं, हमने बच्चों की डिलीवरी के
मैं
हो गया।
लिए छुट्टियों की भी व्यवस्था महिलाओं की सुख सुविधा के लिए
ठीक है, आपने कह लिया।
अनीता अग्रवाल क्या दबाने की कोशिश कर रही हैं आप?
की है। आज छह छह महीने महिलाएं
अनीता
अनीता जी
आराम से घर रह
अग्रवाल,
आप दूसरे को बोलने नहीं दे रही, ये गलत है।
सकती है। आप आप ये देखिए, जब
हमें
ऐसे तो फिर ये लगेगा ना
महिलाओं की
हमें अपने
मैडम।
डिलीवरी होती,
टर्म पे तो बोलने दीजिए।
अनीता अग्रवाल
आप ये बताइए महिलाओं की डिलीवरी किस सरकार ने सुविधा दी?
मैं, मैं आपके उसमें नहीं बोल।
हमारी सरकार ने दी, उसको आप नहीं मान रही है।
अनीता जी इससे इससे क्या आप
नहीं, उसको नहीं दी।
बात रख लीजिए या फिर लड़ लीजिए।
आप
आ,
अनीता
कितनी सुविधाएं दी?
आप
अग्रवाल,
छह महीने की छुट्टी दे दी।
साइलेंट हो जाए क्या? हम ना बोले, आप बताइए तो बोलने
नहीं, आप नहीं, आप
अनीता अग्रवाल
दीजिए।
जो कहा किया
थोड़ा
नहीं तो बोलने
वो भी तो
सा पेशेंस।
दीजिए, आप धैर्य रखिए ना।
कहिए।
अब मैं आपको बताती हूँ, जेंडर बजटिंग की बात हो रही, मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ।
हाँ हाँ ठीक, बोलिए नाहिद अकील।
मैं चाइल्ड लाइन डायरेक्टर बाराबंकी की दो साल रही, चाइल्ड लाइन चला रही थी, चौबीस घंटे का काम और वो एक साइकिल तक नहीं दिया और जो भी था वह फिलहाल करना है। दो दो साल नौ नौ स्टाफ को अपनी जेब से पैसा देना, दो साल तक Budget नहीं आता। मैंने पूछा कि कौन सा आपका फाइनेंशियल ईयर है कि इकतीस मार्च को क्लोज नहीं होता है। दो दो साल पैसे नहीं आते थे, बहुत चिट्ठी पत्री किया, उसके बाद मैंने लिख के उनको दे दिया कि आपका डायरेक्टर आपको मुबारक, मैं नहीं कर पाऊंगी। अभी कुछ लोगों नई रोशनी प्रोग्राम चल रहा है, ट्रेनिंग मैं लोगों की देने जाती हूँ। अब इतनी ट्रेनिंग दी लखनऊ में भी तमाम जगह मैंने दूसरों की ट्रेनिंग दिया, मैंने कहा मैं प्रोजेक्ट नहीं लेती। अब उनका दो साल का पैसा बाकी है अभी पांडे जी का, अभी ट्रेनिंग का फिर से सत्र शुरू होना था, अट्ठारह वाली ट्रेनिंग नहीं हो पा रही। वो कह रहे मैडम मैं कहाँ से अपनी जेब से दूं, ना लोग पैसा मांगने लगते, मेरी गुडविल खराब हो जाती। अब ट्रेनिंग होती तो उसमें पर डे महिलाओं को पैसा देना पड़ता, वो बैंक से ट्रांसफर होता है। अगर बैंक से ट्रांसफर नहीं हो रहा तो जिनको ट्रेनिंग दी जा रही वो कह रहे हमको पैसा नहीं मिले, पांडे जी खा गए ना, और पांडे जी को दो साल से पैसा नहीं मिला है। तो ये बजटिंग अगर आपका फंड रिलीज टाइमली हो जाए तो क्या लोग अच्छा काम नहीं करते हैं?
हम्म
बहुत अच्छा काम करते हैं। लेकिन आ, वही जब फॉरेन फंडिंग फंडिंग होती, डोनर एजेंसी वो हर क्वार्टर पे चेक करती थी क्या आपने काम किया, क्या आपकी परफॉर्मेंस है, आपने रिपोर्ट भेजी, उन्होंने चेक किया, पैसा भेज दिया। सरकार दो दो साल तक पैसे नहीं देती, तीन तीन साल तक पैसे नहीं देती, आप काम का रिजल्ट कहाँ से पाएंगे?
कैसे महिला सुरक्षा रुकेगी?
बिल्कुल,
देखिए मेरी बात,
महिला
सिर्फ स्कीम को चला देने से अनीता अग्रवाल स्कीम पूरी नहीं हो जाएगी,
आपने अपनी बात कह दी और जो महिलाओं के लिए सुविधाएं दी गई है उसकी आपने चर्चा नहीं की।
जो बात हो रही है उस पर
आपको अंदरूनी तौर पर मजबूती
नहीं नहीं,
बात करिए ना।
लानी होगी ना।
स्कीम पे बात करिए, जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं, डिलीवरी जो उनकी थी, उनको छः छः महीने की छुट्टी दी जा रही है, ये किसी सरकार ने सोचा इसके लिए?
हाँ,
हमारी नहीं, आप देख, आप देखिए, आप देखिए, आप मेरी बात नहीं, Budget
अब बात इधर से उधर मत करिए, अभी Budget की बात हो रही है
जो अनीता अग्रवाल पूछ रही, अनीता अग्रवाल जो नाहिद अकील पूछ रही है ना, उसका जवाब दीजिएगा प्लीज।
नहीं, उसके लिए भी Budget दिया गया ना, उसके लिए भी किया गया ना। आप देखिए, नहीं
भाई।
नहीं नहीं, ऐसे नहीं अनीता अग्रवाल, बचेगा मत, दबाने की
मेरी बात सुनिए, देखिए जो जो
कोई भूखा है, आप कह दो कि पिछले साल हमने इमरती खिलाई थी तो
कोशिश मत कीजिए ना, बचिए और ना ही दबाने की कोशिश कीजिए,
देखिए आप
इससे काम
बोलिए ना।
ये गलत, आप ये गलत इस चीज को ले जा रही हैं।
चलेगा?
जो हमने, आप देखिए, जो जो कहीं मैं ये नहीं कह रही कि सब जगह सुधार हो चुका है, हो सकता है आपकी बात में है सही, कहीं ऐसी जगह जहाँ पे नहीं हुआ है, लेकिन अब धीरे धीरे ही उसको सही होगा।
हाँ
और बाकी जो सही हुआ उसको तो मानिए कि हाँ काफ़ी आपकी सरकार ने काफ़ी अच्छे काम किए हैं, लेकिन आप उसको क्या, आप हमेशा नेगेटिव ही कब तक कहेंगे, कब तक आप नेगेटिव लेके जाएंगे?
नहीं अनीता अग्रवाल, होगा और होने में आप लोग सालों साल बिता देंगे।
कभी तो पॉजिटिव में आइए, जनता की राहत में आइए, जनता तो राहत महसूस कर रही है, जनता को तो राहत मिल रही है, ऐसा तो
अनीता अग्रवाल मैडम सुन भी तो लीजिए।
भाई जनता कौन सी राहत कर रही है?
नहीं है कि नहीं।
युवा बेचारे बेकार हैं, उनको रोजगार नहीं है।
अरे अब देखिए, आप ऐसी बातें करें क्या, वो अभी जनता ने इलेक्शन में ही सबको
आप कह रही हैं कि जनता राहत कर रही है, महिलाएं सुरक्षित नहीं है, आप कह रही जनता राहत कर रही है। अब इलेक्शन की बात ना करिए, सिर्फ आज प्रेजेंट की बात करिए कि प्रेजेंट क्या है।
देखिए इलेक्शन की बात भी ना करिए।
आप जीत गए, मुबारक है, हमें आपसे ही
अच्छा होता अनीता अग्रवाल अगर
हमने
पूछना पड़ेगा बार बार।
राजनीतिक हित को अलग रख
देखिए आप जनता,
आप जीती हैं तो आपसे
के आपने कुछ यहाँ पर
मैंने कहा कहा
पूछेंगे, हम ना सपा से
बोला होता।
जनता भी,
बहुत बहुत शुक्रिया,
पूछेंगे ना बसपा से।
जनता जागरूक है, जनता जागरूक है, जनता समझ रही
बहुत बहुत शुक्रिया अनीता अग्रवाल। ठीक है गणित
जागरूकता तभी तो
है और जनता
अनीता अग्रवाल
टूटेगी।
कोई ऐसा नहीं कि उसको कुछ नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया। नाहिद अकील आपका भी, अनीता अग्रवाल आपका भी। अच्छा होता अनीता अग्रवाल अगर कुछ अच्छा राजनीतिक हित से दूर होकर आपने बोला होता महिलाओं के हित में तो वो एक अच्छा मैसेज आता, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। बहुत बहुत शुक्रिया डिबेट का हिस्सा बनने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए। कल Budget पेश होने वाला है, क्या होगा महिलाओं के लिए Budget में, क्या वित्त मंत्री के पिटारे से निकलेगा, इसके लिए कल तक का इंतजार करना होगा। फिलहाल के लिए दोपहर वॉर में बस इतना ही, लेकिन ताजा खबरों के लिए आप बने रहिए Bharat Samachar के साथ। नमस्कार।